हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका Board Exam Class-10th English के syllabus के बारे में। फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा इंग्लिश आपकी टू पार्ट में डिवाइड होती है। सबसे पहले आपकी जो होती है वो आपकी लिटरेचर होती है और दूसरी आपकी ग्रामर पोर्शन होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके लिटरेचर पोर्शन के बारे में। फ्रेंड्स, ये आपका 35 मार्क्स का आएगा और इसी तरीके से जो आपका ग्रामर पोर्शन है वो भी आपका 35 मार्क्स का आएगा। फ्रेंड्स, जो लिटरेचर पार्ट है उसमें टोटल आपके 13 चैप्टर्स हैं। फर्स्ट जो आपका पार्ट है वो आपका प्रोज से है। प्रोज में आपके 6 चैप्टर्स हैं। सबसे पहला है आपका द इंचांटेड पूल। तो फ्रेंड्स, जितने भी आपके चैप्टर्स हैं इन सभी के सभी आपको महत्वपूर्ण प्रश्न बताए जाएंगे। यदि आप इन सभी के महत्वपूर्ण प्रश्नों की तैयारी करना चाहते हो तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। दूसरा चैप्टर है आपका इसमें a letter to God. Third है आपका द गंगा, फोर्थ है आपका सोक्रेटिस, फिफ्थ है आपका टॉर्च बियरर्स और सिक्स्थ है आपका आवर इंडियन म्यूजिक। तो फ्रेंड्स, ये आपके छः चैप्टर्स हैं जो आपके प्रोज के हैं। इसमें फ्रेंड्स जो भी आपकी छोटी-छोटी कहानियां हैं वो सभी आपको इसमें बताई जाएंगी और उन सभी से रिलेटेड जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको बताए जाएंगे। और फ्रेंड्स, ये पोर्शन आपका लगभग 10 नंबर का आता है। अब हम बात करेंगे आपका इसमें पोइट्री पोर्शन के बारे में। फ्रेंड्स, जो पोइट्री पोर्शन है इसमें आपके 4 चैप्टर हैं। सबसे पहला है आपका द फाउंटेन। फ्रेंड्स, जो पोइट्री पोर्शन होता है इसमें आपकी पोएम्स होती हैं। सबसे पहला है आपका इसमें द फाउंटेन, दूसरा है the psalm of life, third है द विलेज सॉन्ग और फोर्थ है आपका अ नेशन बिल्डर्स। तो फ्रेंड्स, ये चारों आपके पोइट्री के पार्ट हैं। फ्रेंड्स, इन सभी चैप्टर्स को आपकी प्रिपरेशन अच्छी तरीके से कराई जाएगी। इसमें आपको सेंट्रल आइडिया और पोएम आपको किस तरीके से लिख के आनी है ये आपको बताया जाएगा। ये आपका जो एग्ज़ाम में पूछा जाता है ये आपका 10 से 13 मार्क्स का आपके एग्ज़ाम में आता है। बात करते हैं आपके सप्लीमेंट्री पोर्शन के बारे में। सप्लीमेंट्री पोर्शन में आपके 3 चैप्टर हैं। सबसे पहला है आपका the inventor who kept his promise, second है the judgement seat and last है आपका अ ग्रेट ओलंपिक प्राइज। तो फ्रेंड्स, ये 3 चैप्टर्स हैं जिसमें से आपकी मैचिंग आती है, कुछ क्वेश्चंस आते हैं और आपके कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था आपका टोटल 35 मार्क्स का इंग्लिश रीडर का पोर्शन या कह सकते हैं लिटरेचर का पोर्शन। अब हम बात करते हैं आपके ग्रामर पोर्शन के बारे में। तो फ्रेंड्स, जो ग्रामर पोर्शन है वो भी आपका 35 मार्क्स का आएगा। सबसे पहले हम इसमें बात करते हैं आपके reordering the making of proper sentence, यानी आपको जो सेंटेंस है वो उल्टा सीधा दिया हुआ होगा, उसे आपको सही क्रम में लगाना है। मान लीजिए यही आपका reordering to making a proper sentence है, यदि ऐसे लिखा होता ये reordering make sentence proper are to, तो आपको इसे सही फॉर्म में यानी reordering to make a proper sentence इस तरीके से आपको लिखना होता। बात करते हैं आपके सेकंड, सेकंड है आपका मेकिंग ऑफ नेगेटिव सेंटेंस। आपको या तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस दिया जाएगा या आपको अफर्मेटिव सेंटेंस दिया जाएगा, इसे आपको नेगेटिव सेंटेंस में चेंज करना होगा। नेक्स्ट है आपका making passive from active voice. आपको पैसिव वॉइस दिया जाएगा, उसे आपको एक्टिव वॉइस में यानी उस सेंटेंस को आपको एक्टिव वॉइस में चेंज करना होगा। नेक्स्ट है आपका proper use of verb. Verb आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हो उसको आपको बताना होगा। या मान लीजिए यदि आपका कोई नेगेटिव सेंटेंस है और या आपका कोई इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो या आपका प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर कोई भी सेंटेंस है तो उसमें जो वर्ब है वो कौन सी यूज़ हुई होएगी, इसके बारे में आपको क्या बताना है, आपको प्रॉपर यूज ऑफ वर्ब में बताना है। नेक्स्ट है आपका फॉर्मेशन ऑफ इनडायरेक्ट स्पीच। इसमें आपके कौन-कौन से सेंटेंसेस हैं। सबसे पहला है आपका इसमें मेकिंग ऑफ इंटेरोगेटिव सेंटेंस। या तो आपको अफर्मेटिव सेंटेंस दिया जाएगा या आपको नेगेटिव सेंटेंस दिया जाएगा, उसे आपको इंटेरोगेटिव सेंटेंस में चेंज करना होगा। नेक्स्ट है मेकिंग ऑफ अफर्मेटिव सेंटेंस। जिस तरीके से इंटेरोगेटिव सेंटेंस था उसी तरीके से आपका अफर्मेटिव सेंटेंस है। इसमें या तो आपको इंटेरोगेटिव सेंटेंस दिया जाएगा या आपको नेगेटिव सेंटेंस दिया जाएगा, जिसको आपको अफर्मेटिव सेंटेंस में चेंज करना होगा। नेक्स्ट है आपका मेकिंग ऑफ एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। आपको कोई सेंटेंस दिया जाएगा जिसमें आपको प्रश्नवाचक चिन्ह में या आपको एक्सक्लेमेटरी चिन्ह में बदलना होगा। बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की। नेक्स्ट है आपका मेकिंग ऑफ असर्टिव सेंटेंस। इसी तरीके से आपको असर्टिव सेंटेंस बनाने होंगे। और अगला है आपका यूज़ ऑफ करेक्ट प्रीपोजिशन। जो भी आपकी प्रीपोजिशन है उसे आप किस तरीके से करेक्ट कर सकते हो उसके बारे में आपको इसमें बताना होगा। नेक्स्ट है आपका कंप्लीटिंग ऑफ सेंटेंस। आपका कोई सेंटेंस होगा जो आपका कंप्लीट नहीं होगा उसे आपको इसमें कंप्लीट करना होगा। नेक्स्ट है आपका रूल्स ऑफ स्पेलिंग्स। मान लीजिए आपकी कोई स्पेलिंग है, मान लीजिए स्कूल है, S C H double dash लगा देगा और एल लिख देगा, तो आपको इन सबको फिल करना होगा। नेक्स्ट है आपका पंक्चुएशन। इस तरीके से आपको पंक्चुएशन भी करनी होगी। नेक्स्ट है आपका ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन पोर्शन में फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं आपका, आपको हिंदी से इंग्लिश में किसी भी पैराग्राफ को ट्रांसलेट करने को आ जाएगा। इससे नेक्स्ट है आपका कॉम्पोजिशन। इसमें आपका सबसे पहले एक लेटर राइटिंग के लिए आ सकता है, दूसरा आपका एक लॉन्ग कंपोजिशन आ सकता है, दूसरा है आपका अगला जो है आपका एक अनसीन पैसेज आएगा। मान लीजिए आपका कोई पैसेज आ गया, आप उसको क्या करोगे, उसमें आपको कुछ क्वेश्चंस दिए जाएंगे, उनको आपको उस पैराग्राफ में से उसके सही आंसर छांट के लिखने होंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो पूरा सिलेबस है ये आपका 70 मार्क्स का है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए इतना ही था। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।